Hello friend, welcome back to CivilGyan. आप सभी का सिविल ज्ञान में स्वागत है। दोस्तों की जैसा कि आप सभी जानते हैं कि एसएससी का नया नोटिफिकेशन आ गया है और फॉर्म भरना स्टार्ट हो चुका है, तो उन्हीं सारी बातें हम आपसे करने वाले हैं और पूरा नोटिफिकेशन हम लोग देखने वाले हैं कि हाँ इसमें कि ताकि हम जब हम लोग फॉर्म भरें तो उसमें कोई हमारी दिक्कत ना हो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ऐसी ही वीडियो की जानकारी प्राप्त करने के लिए। चलिए बढ़ते हैं आगे की ओर, देखते हैं कि क्या इसका नोटिस है, क्या कब कैसे इसमें रहने वाला है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि SSC JE सन 2022 इसका जो नोटिस आया है उसमें ये कहा गया है कि आपका जो सबमिशन ऑनलाइन एप्लीकेशन होगा वो आपका कब से कब है। पहले इसमें यही लिखा हुआ है, ये आपका जो है डेट ऑफ सबमिशन जो होगा बारह आठ बाईस से स्टार्ट है, मतलब आज से ही ये फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा और ये दो नौ दो हज़ार बाईस तक सितंबर में दो तारीख तक आपका ये रहने वाला है। तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, आपको अपने लास्ट डेट के इंतज़ार नहीं करना है, उससे पहले भी आपको अपने फार्म को भर देना है। फिर उसके बाद ये लिखा हुआ है कि लास्ट डेट इसकी कब है, फिर उसके बाद हम लोग कब तक <clears throat> चालान के माध्यम से फॉर्म जमा कर सकते हैं, फिर last date of payment through challan कब कर सकते हैं, date of window of of application form correction and online payment of correction charge, ये सब कब कब तक हो सकता है, तो इसके सारे बारे में डेट में दिया हुआ है। और अभी जो आपका पेपर होगा, paper one C B T one जो आपका होगा, सी बी टी वन एक जो एग्ज़ाम है उसके बारे में भी नोटिस नहीं दिया है, लेकिन सी बी टी वन के बारे में नवंबर 2022 में एग्ज़ाम डेट इसने दे रखी है कि आपका नवंबर 2022 में होगा। लेकिन अभी इसने जो है कि आपका जो मेंस होगा, मेंस के बारे में कोई भी, भी इसके बारे में नोटिस नहीं दी गई है कि शेड्यूल ऑफ पेपर सेकंड जो कन्वेंशनल आपका होगा to be notified by letter, अभी बाद में इसको किया जाएगा। तो पेपर वन के बारे में बताया गया कि नवंबर में आपका पेपर हो जाएगा। तो ये ज़रूरी आपके लिए पहली बात यहाँ पे है, इसको ध्यान रखिएगा कि बारह आठ बाईस से लेकर के दोनों बाईस के बीच आपके पास टाइम है, इन्हीं के बीच आपको फार्म भरना है। आप लोग चाहिए तो पहले ही फार्म भर दें, ठीक है। और उसके बाद एग्जाम डेट आपके नवंबर में रहने वाली है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे है कि government strive to have a work force which reflect gender balance and women candidate are encourage to apply. तो इसमें कुछ बारे में है यहाँ पे लिखा हुआ। और फिर उसके बाद यहाँ पे देखो पोस्ट के बारे में दिया हुआ है कि पोस्ट में आपकी कौन कौन सी इसमें पोस्ट होती है। तो आप सभी को पता है कि आपको एक border road organisation B R O में देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको जूनियर इंजीनियर सिविल के पद मिलेंगे, इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल भी देखने को मिलेंगे। फिर आपका central public water work department C P W D civil का भी होता है और इलेक्ट्रिकल का भी देखने को मिलता है। फिर आपका एक होता है <clears throat> central water commission, central water and power research station ये का है। फिर एक आपका है ऐसे करके, हाँ ये सी डब्ल्यू सी का है, C P W D, C W C, B R O. तो यहाँ पे जितनी पोस्ट होती है उसके बारे में दिया रहता है कि हाँ कौन कौन सी इसके अंदर पोस्ट आती हैं। सेंट्रल वाटर कमीशन हो गया, फिर डायरेक्टोरेट ऑफ क्वालिटी एश्योरेंस हो गया, फरक्का बैराज प्रोजेक्ट इसी में आता है, एम ई एस के थ्रू इसी में जॉब मिलती है, इलेक्ट्रिक सर्विस में। फिर एन टी आर ओ में आपको इसी की तरह जॉब मिलती है। फिर आपका मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट, फिर उसके बाद जो है शिपिंग, अंडमान लक्षद्वीप हार्बर वर्क में। तो ये सारी नौ पोस्टें हैं जो आपकी, आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं कि हाँ उसके पोस्ट के बारे में दिया हुआ है। फिर आपको इसमें देखना है वैकेंसीज़, अभी वैकेंसी के बारे में नहीं बताया गया कितनी वैकेंसी है, कैसे क्या है, ये सब आपको बाद में मालूम पड़ती रहेगी। फिर reservation and suitability of post for person with disable, यहाँ रिजर्वेशन दिया गया है कि कुछ पोस्ट के हिसाब से जो डिसेबिलिटी होती हैं उनके बारे में दिया गया है कि जो आपके पी डब्ल्यू डी हैं, पर्सन विद डिसेबिलिटी हैं, उनके, उनको क्या कैसे रिजर्वेशन दिया जाता है, तो यहाँ पे उसके बारे में बताया गया है। फिर यहाँ पे permissible disabilities for P W D candidate, अगर जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है तो उसकी परमिसेबल डिसेबिलिटी क्या होनी चाहिए, तो यहाँ पे है, जिसको अगर आवश्यकता होगी तो पढ़ सकता है यहाँ से अपने बारे में कैसे क्या है। फिर यहाँ पे नोट में लिखा है the suitability of post for person with benchmark disability indicate in the table above shall be subject to exemption if any obtained by ministry department organisation. मतलब कि होता क्या है कि जैसे बात जिसके पास पर्सन डिसेबिलिटी होती है उसके पास कुछ सर्टिफिकेट वगैरह होता है, तो कहा गया है कुछ इस तरीके से उसमें बताया गया होगा कि हाँ इस तरीके से आपका होना चाहिए। अगर आपका नहीं होता तो गवर्नमेंट या डिपार्टमेंट जैसा करेगा आपको वहाँ पे देखना पड़ेगा। फिर <clears throat> फिर यहाँ पे हमारे काम की चीज़ नहीं है। फिर यहाँ पे यहाँ पे लिख एक चीज़ है कि only male candidate, only male candidate are eligible for the post of junior engineer in the B R O. तो हाँ एक बात और चीज़ है कि बी आर ओ के अंदर केवल मेल कैंडिडेट ही क्या हो सकते हैं, एलिजिबल हैं, और फीमेल वहाँ पे एलिजिबल नहीं है। और बी आर ओ के लिए एक और बात ध्यान रखना कि बी आर ओ के अंदर क्या होता है कि बी आर ओ में अंदर अगर आप डिप्लोमा करके कैंडिडेट हैं तो आपको डिप्लोमा के अगर कैंडिडेट हैं तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए ज़रूर से ज़रूर। अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट हैं, अगर आप क्वालिफाई इसको कर जाते हैं तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, अन्यथा अगर आप बीटेक हैं तो कोई बात ही नहीं। अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट हैं तो आपके पास डिप्लोमा के साथ साथ दो साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। <clears throat> फिर यहाँ पे कैंडिडेट मस्ट भी होना चाहिए, citizen of India, citizen of Nepal, ये सब चीज़ें दिया है कि हाँ उसके बारे में दिया हुआ है। फिर एज लिमिट आपको दे रखी है कि अगर आप बी आर ओ में जा रहे हैं तो अप टू तीस साल होने चाहिए, एक एक दो हज़ार बाईस को अप टू तीस साल, सी पी डब्ल्यू डी में अप टू बत्तीस साल एज लिमिट के बारे में दिया गया है, एज लिमिट क्राइटेरिया यहाँ पे दिया गया है, इसको भी आपको देख लेना है। बाकी आगे बढ़ते हैं, बहुत बड़ा नोटिफिकेशन है इसमें। फिर यहाँ पे कौन कौन से मतलब एज में रिलैक्सेशन दिया जाता है कि अगर आप एस सी एस टी के हैं तो पाँच साल का हो सकता है, ओ बी सी में तीन साल का होता है, पी डब्ल्यू डी अनरिजर्व है दस साल का होता है, एक्स सर्विस मैन है तो उसी हिसाब से यहाँ पे <coughs> इसी हिसाब से यहाँ पे क्या दिया उनका रिलैक्सेशन करके दिया हुआ है। तो ये आपका नोटिफिकेशन है। फिर इसके बाद यहाँ पे आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे काम करनी है। हाँ, an ex serviceman means a person, explanation करके दिया हुआ है कि एक्स सर्विसमैन कौन पर्सन होते हैं, ये बारे में है। फिर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे हमारे काम का कुछ नहीं है। Process of certification and format of certificate, यहाँ पे दिया हुआ है कि process of certification format of certificate, जैसे कि हमारा एस सी एस टी का ओ बी सी का जो सर्टिफिकेट वगैरह बनता है उसके बारे में फॉर्मेट है कैसे होना चाहिए।
ठीक है, क्रूशियल डेट इसमें होना चाहिए ना। जैसे कि होता क्या है क्रूशियल डेट, जैसे कि अभी मान लो आपका नोटिफिकेशन आ गया है तो नोटिफिकेशन के वो लोग बताते हैं कि नोटिफिकेशन जब आपका रिलीज हो उससे छः महीने एक साल के अंदर का होना चाहिए। तो बहुत लोगों का पुराना होता है तो वहाँ पे मतलब क्रूशियल डेट दी जाती है, तो ताकि मतलब जो है आप लोग <clears throat> जब जब ये डी भी होता है तब वहाँ पे दिक्कत आती है डी भी वगैरह में। जब भी आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तो वहाँ पे ऐसे ये बातें देखने को मिलती है कि जो सर्टिफिकेट होना चाहिए क्रूशियल डेट का होना चाहिए। अगर नहीं होता है क्रूशियल डेट तो लोग क्या कहते हैं कि बहुत लोग का हो जाता है बाद में भी, बाद में अपना डॉक्यूमेंट लिखाना पड़ता है। क्योंकि मैंने सन दो हज़ार बीस में अपना डी वी कराया था, बीस वाले में, तो मैंने वहाँ पे देखा था कि जिसके पास क्रूशियल डेट नहीं था तो उन्होंने प्रोविजनल लगा दिया था, बाद में फिर अपना बनवा के दिखाना होता है, कुछ भी ऐसा भी होता होगा आगे। लेकिन हाँ ये है कि नोटिफिकेशन के नोटिफिकेशन जैसे आपका आया है तो उसके एक साल के अंदर का कम से कम तो होना चाहिए, ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए क्रूशियल डेट का। <clears throat> आप लोग बनवा के रख लीजिएगा पहले से ही। Essential educational qualification and experience as an दो नौ दो हज़ार बाईस। एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन मतलब अगर आप जूनियर इंजीनियर सिविल के पद के लिए फॉर्म भर रहे हैं मतलब होगा तो आपके पास बी आर ओ में अगर आप जाएंगे तो भैया देखो लिखा भी है डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग जो हमने आपको पहले बता रखा है। फिर वहाँ पे लिखा हुआ अथवा तीन साल का क्या हो डिप्लोमा हो, आर में लगा हुआ है in civil engineering from a recognised university institute board. फिर यह है two year working experience in planning में या एक्सिक्यूशन में या आपका मेंटेनेंस ऑफ में, इस सब में तो आप लोग बी आर ओ के लिए पद के लिए एलिजिबल होंगे, या मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस में तब आप एलिजिबल होंगे। फिर अगला है जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए भी ऐसा ही है। अगर आप डिग्री हैं तो कोई बात नहीं है, अगर डिप्लोमा है तो आपके पास दो साल का डिप्लोमा, तीन साल का डिप्लोमा और आपके पास जो है टू ईयर एक्सपीरियंस, तब भी आप कर सकते हैं। फिर यहाँ पे सी पी डब्ल्यू डी के लिए, सी पी डब्ल्यू डी के लिए में ऐसा कुछ नहीं होता है। वहाँ junior engineer civil C P W D में आपको डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग देखने को मिलता है, फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से होना चाहिए। बीटेक डिग्री का यहाँ पे कोई वो नहीं होता है, चाहे आप इलेक्ट्रिकल के हो, चाहे आप सिविल के हो, चाहे आप जिस भी हो, वहाँ पे आपको डिप्लोमा होगा तो आपका सी पी डब्ल्यू डी में सिलेक्शन हो जाता है। बस बी आर ओ में ही एक होता है जहाँ पे दो साल का एक्सपीरियंस मांगा जाता है, बाकी सब में जो है डिग्री डिप्लोमा दोनों चल जाता है, ठीक है। और फिर आपका ये शायद junior engineer mechanical director of quality assurance naval access, naval में अगर होगा, नेवल में मतलब जो नेवी वाला होता है तो उसमें भी आपको लगेगा दो साल एक्सपीरियंस। फिर आपको जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रिकल का अगर नेवल का होगा तो उसमें भी लगेगा। बाकी सिविल में क्या होता है कि अगर आप बी आर ओ में जाते हैं तब भी आपको एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगता है, otherwise B C P W D C W C इस सब में आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं लगता है। <clears throat> या फिर आपका एम ई एस है, जूनियर इंजीनियर सिविल या मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विसेज में अगर आप जाएंगे, डिग्री होगा तो कोई बात नहीं, अगर आपका डिप्लोमा होगा तो आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये भी बात आपको ध्यान रखना है। तो ये सारी चीज़ें थी कि डिप्लोमा के लिए मतलब पद के लिए आपका कौन सी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो ये भी आपने देख लिया। और फिर उसके बाद जो है आपका provision of compensated time and assistance of scribe, इसका कुछ नहीं करना हमको, इसमें के बारे में कुछ आपका नहीं है। फिर आपको जो है how to application, how to apply and application, क्योंकि ये how to apply and application fee, आपको कैसे एप्लीकेशन फ़ी तो आपको देखा होगा सौ रुपये फ़ीस है। यहाँ पे आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है कि यहाँ पे जाना ज़रूरी है सबसे ज़्यादा, कि यहाँ पे कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करना है। तो फॉर्म फिलअप करने से भैया ये चीज़ ध्यान रखना आपको कि सबसे पहली बात तो in the online application form candidate are required to upload the scan colour, मतलब scan colour passport size photograph होना चाहिए और बीस के बी से लेकर कितना पचास के बी के बीच में होना चाहिए। पहले यहाँ ब्लैक में लिखा the photograph should not be more than three month old from the date of application. जैसे कि ये जो थ्री मंथ बिफोर क्या होता है, जैसे कि आज आपका ये बारह तारीख है, बारह तारीख को आपका <coughs> सॉरी बारह तारीख को आपका नोटिफिकेशन आया, तो बारह अगस्त है ना, तो बारह जून, बारह जुलाई, बारह अगस्त, मतलब बारह जून के पहले की अभी फ़ोटो नहीं होनी चाहिए, ये होना चाहिए। मतलब अगर आपके पास फ़ोटो कोई हो उस पर डेट भी लिखा हो तो बारह जून के पहले की नहीं होनी चाहिए, मतलब तीन मंथ के अंदर के अंदर होनी चाहिए। तो यही बात लिखा होता है कि the photograph should not be more than three month old from the date of publication of the notice of examination. Image dimension photograph दिया रखा इतना होना चाहिए। The photograph should be without cap and spectacles, मतलब आपके पास टोपी ना हो फोटो में और आपके पास टोपी मतलब क्या है कोई चश्मा वगैरह मत लगाए हो, इस तरीके से आपको जो है नहीं अपनी फ़ोटो खिंचानी है, ठीक है, कैप होना चाहिए। तो अब यहाँ पे मतलब जो है यहाँ पे देख लीजिए, तो ये यहाँ पे आप देख लिया कि फ़ोटो में किसी प्रकार किसी ने डेट नहीं कहा है, ना फ़ोटो में कुछ और भी सिग्नेचर के बारे में कोई मतलब कुछ भी ऐसा नहीं कहा है कि फ़ोटो पर होनी चाहिए। बस आपके पास फ़ोटो सिंपल आपकी फ़ोटो पासपोर्ट साइज़ की फ़ोटो हो और ज़्यादा पुरानी ना हो, क्योंकि वहाँ पे जब मैच किया जाए, क्योंकि मैच किया जाए तो आपकी पुरानी फ़ोटो और आप जो प्रेजेंट टाइम में आप जो प्रेजेंट करेंगे अपने आप को वहाँ पे होंगे, तो वहाँ पे दोनों को मैच करना चाहिए। तो ये चीज़ यहाँ पर ध्यान रखना है। तो ये हो गया आपका फ़ोटो का। If the proper photograph is not upload, अगर आपके पास प्रॉपर फोटोग्राफ आपका अपलोड नहीं होता कैंडिडेट के द्वारा तो क्या होगा, क्या होगा क्या कि कैंडिडेट की कैंसिल को कैंसिल कर दिया जाएगा। तो ये भी अभी आपको ध्यान रखना है। तो फोटो आपको सही से अपलोड करानी है और फोटो सही से अपलोड कराने के बाद जो है फ़ोटो सही से लगानी भी है। और उसके बाद जो है उसमें स्कैन स्कैन सिग्नेचर, आपकी जो सिग्नेचर होगी सिग्नेचर आपकी होनी चाहिए दस से बीस के बी के बीच में, और image dimension of the signature should be about four centimetre two centimetre height. Application with illegible blurred signature will be rejected, मतलब सिग्नेचर अच्छी तरीके से होनी चाहिए। यहाँ पे सिग्नेचर इसने ब्लैक और कुछ नहीं कहा है, तो आप कैसे भी करके अपलोड कर सकते हैं कि कोशिश करिए आप लोग ब्लू पेन से कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पे कुछ लिखा नहीं है कि हाँ का ब्लैक हो या किस तरीके से हो। तो ठीक है, ये आपने पढ़ लिया है। एक बार ये नोटिफिकेशन पूरा मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, आप लोग भी अच्छे से इसको पढ़ लीजिए, उसके बाद ही फॉर्म को अच्छे से फिल करिएगा। बाकी मैं जहाँ जहाँ हमको लग रहा है कि हाँ ये जो ज़रूरी चीज़ मैं उसको डिस्कस कर ले रहा हूँ आप सभी के साथ में। तो यहाँ पे हमने देखा कि फ़ी आपकी जो होगी वो हंड्रेड रुपये की फ़ीस में पे करनी होगी, यह भी आपको ध्यान रखना है। <laughs> ज़्यादा फ़ी नहीं है भैया, एसएससी का तो ये होता है, बाकी अभी अदर होता तो अच्छा खासा फ़ी ही हो जाती है। Online fee can be paid by the candidate, तीन तारीख तक आप लोग पेड कर सकते हैं।
However candidate who wish to make the payment through challan of S B I, अगर किसी को, अगर कोई व्यक्ति नहीं पेमेंट कर पा रहा है तो लास्ट टाइम तक आप एस बी आई के माध्यम से पेमेंट चालान कर सकते हैं। ये कब तक हो सकता है आपका? Within the working hour of bank तीन नौ दो हज़ार बाईस तक कर सकते हैं। Provide the challan has been generated by the them for दो नौ हज़ार बाईस, ठीक है, दो नौ हज़ार बाईस के पहले पहले आप जनरेट होना चाहिए और तीन नौ हज़ार बाईस तक आप लोग क्या कर सकते हैं, इसको कर सकते हैं अगर आप चालान के माध्यम से जमा करते हैं। बाय the way किसी का नहीं हो पाता है तब। तो ये बात रही आपकी कि आपका कैसे फ़ोटो होना चाहिए, कैसे आपका डेट होना चाहिए, ये सारी बातें हमने डिस्कस कर ली है। फिर उसके बाद हमने यहाँ पे डिस्कस किया आपका, फिर ये चीज़ लिखा हुआ है कि free fee once paid shall not be refunded under any circumstance nor will it be adjusted against any other examination or selection. <laughs> मतलब लिखा हुआ है कि अगर एक बार फ़ी आपकी मतलब पेड हो गई तो आपको दोबारा रिफंड नहीं होगा, ना तो किसी वो सरकमस्टेंस में लिखा हुआ है यहाँ पे कि ना तो किसी उसमें वो जो है आपको मिल पाएगी और ना ही आपका जो है कहीं पे वो यूज हो पाएगी। Any other examination of selection, भैया हमको यूज भी नहीं कराना है, कोई बात नहीं है, चलो कोई बात नहीं, ठीक, अच्छी बात लिखा हुआ है। फिर आगे पढ़ते हैं window for application form correction. हाँ, after the closing date of receipt of, of, of online application, the commission will provide a period of one day to enable candidate to correct or modify online application parameter, wherein candidate will be allowed to resubmit application after making requested correction change in the one time registration oblique online application data as per the requirement. मतलब आपको जो है क्लोजिंग डेट के एक दिन बाद आपको जो होगा रिसिप्ट जो है मतलब क्लोजिंग डेट के एक दिन बाद आपको जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन को करेक्शन करने के लिए दिया जाएगा, वन डे का दिया जाएगा कि आप लोग उसमें अगर कोई दिक्कत हो आप लोग करेक्शन उसमें कर सकते हैं, ठीक है। A candidate will be allowed to correct any and resubmit his modified corrected application two time during the window application form correction. If he has made mistake in his uploaded application also he will be allowed to resubmit one or more modified corrected application after making requesting correction verification. No more correction in the application form will be allowed under any circumstance. मतलब कहने का मतलब ये कह रहा है, ये पूरी अंग्रेजी में ये बोल रहा है, पूरी अंग्रेजी में इसने कहा है कि आप जब करेक्शन वाली विंडो ओपन हो जाए तो करेक्शन वाली विंडो आप जब ओपन हो जाएगी तो आप उसमें दो बार जो है कर सकते हैं, मॉडिफाई मॉडिफाइकेशन आप लोग कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि उसमें मॉडिफाइड रजिस्ट्रेशन ऑप्शन आता है, वहाँ से आप लोग कर सकते हैं। बस आपके पास जब तक वो टाइम रहेगा, मतलब जो आपका करेक्शन का जो टाइम दिया जाएगा एक दिन का, आप उसके बीच में कर सकते हैं, अन्यथा आप लोग उसमें करेक्शन नहीं कर पाएंगे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, यह भी आपकी नोटेड पॉइंट है, इसको आपको ध्यान रखना है। अगर भाई किसी की गलती हो जाती है तो अपना कर सकता है। बाकी हमने तो धीरे धीरे पूरा नोटिफिकेशन पढ़ लिया है। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन की बात करें कि यहाँ पे इसका सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन कहाँ पड़ता है, तो सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन आप देखेंगे इसको जोन वाइज आपका पड़ता है। जैसे मान लो आप, आपका जोन सेंट्रल रीजन में आता है, तो अगर आपका जो सेंट्रल रीजन में, सेंट्रल रीजन देखिए बिहार और उत्तर प्रदेश वाले जब आते हैं तो इनका जो सेंटर भागलपुर, दरभंगा, मुजफ्फरपुर, पटना, गोरखपुर, कानपुर, झांसी, लखनऊ, प्रयागराज, मेरठ, वाराणसी, आगरा, ये पुरानी, ये सब आपका पड़ता है सेंटर, आपका एग्जाम सेंटर। ये आपका सेंट्रल रीजन में अगर आप आएंगे बिहार और उत्तर प्रदेश वाले लोग, ठीक है। और इनकी जो एड्रेस ओरिजिनल ऑफिस होती है सी आर, ये देख लीजिए, ये लिखा हुआ है regional director C R staff selection Gandhi Marg, Mahatma Kendriya Sadan, Prayagraj. तो ये आपका जो प्रयागराज में होता है, आप जब डी वी भी कराएंगे, जब मेंस आपका होगा, अगर बिहार उत्तर प्रदेश वाले यहीं पे आएंगे और डी वी कराएंगे तभी यहीं आप लोग आएंगे अपने रीजन में। इस प्रकार का ईस्टर्न रीजन का देख लीजिए, जो कि अंडमान एंड निकोबार आइसलैंड, झारखंड, उड़ीसा, सिक्किम, वेस्ट बंगाल वाले जो आएंगे तो उनका ये एग्जामिनेशन सेंटर होगा, ये यहाँ पे इनका एग्जामिनेशन सेंटर पड़ेगा। तो ये जोन वाइज होता है, जो आपका सेंटर पड़ता है वो जोन वाइज जाता है। तो ये देख लीजिए सबका यानी यहाँ रीजन का है, मध्य प्रदेश रीजन का है, बिहार का है, फिर उसके बाद बिहार उत्तर प्रदेश तो अपना ये उसमें आ जाएगा सेंट्रल रीजन में, बाकी सबका अपना अपना रीजन है, उस हिसाब से आपका ये सेंटर पड़ता है। तो इसका भाई अपना देख लीजिएगा भैया, जहाँ जिसका जिस रीजन से होगा। फिर आपका है कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होता है, फिर हम बात करेंगे कि एग्ज़ाम पैटर्न। तो भैया एग्ज़ाम पैटर्न में आप देखेंगे कि इसमें पेपर वन आपका जो होता है कंप्यूटर बेस होता है और पेपर सेकंड आपका डिस्क्रिप्टिव होता है, उसमें आपको तीन सौ नंबर का होगा, लिखना रहेगा, दो घंटे का उसमें टाइम दिया जाएगा। और पेपर वन जो आपका होगा वो दो भी दो घंटे का होगा, लेकिन उसमें जो होगा वो आपका कंप्यूटर बेस होगा, जिसमें कि सबसे पहले आपको जनरल अपने ही ट्रेड से, जैसे आप सिविल इंजीनियरिंग के हैं तो आपको सिविल इंजीनियरिंग के सौ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। पार्ट ए में जनरल इंजीनियरिंग सिविल का देखने को मिलेगा। पार्ट बी जैसे कि अगर आप इलेक्ट्रिकल के हैं तो आपको जनरल इंजीनियरिंग वहाँ देखने को मिलेगी, मतलब जिस स्टेट से होंगे आप उस स्टेट के आपको सौ क्वेश्चन वो देखने को मिलेंगे। बाकी आपके जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग पचास पचास क्वेश्चन देखने को मिलेगा और अवेयरनेस आपको पचास क्वेश्चन देखने को मिलेगा। टोटल आपको दो सौ क्वेश्चन का पेपर वन देखने को मिलेगा। तो ये पेपर वन का तरीका इसमें ये होता है कि पेपर वन आपको दो सौ क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेंगे। बाकी अगर हम बढ़ें आगे तो रिटन एग्जाम जो होगा, जिसको हम लोग मेंस कहते हैं, तो मेंस में आपको पूरा तीन सौ नंबर का पेपर होता है और दो घंटे, हाँ दो घंटे का पेपर होता है। और ये लिखा है दो घंटे एंड चालीस minute for the candidate who are eligible for scribe a para, मतलब पैराग्राफ दस दशमलव एक दशमलव दो, मतलब ten point one ten point two में कुछ बातें लिखी गई हैं, कुछ शर्तें लिखी गई हैं। अगर आप उसमें पाए जाते हैं, जैसे कि कुछ हैंडीकैप्ड है, मतलब कैसे भी करके कुछ अगर उसमें डिसेबिलिटी है, पर्सन डिसेबिलिटी अगर आपके अंदर है, तो आपको दो घंटे चालीस मिनट का समय दिया जाएगा। बाकी एक नॉर्मल इंसान को दो घंटे का टाइम वहाँ दिया जाता है। तीन सौ नंबर का आपका पेपर होता है, आपके इसमें न्यूमेरिकल भी आती है, थ्योरी भी आती है। आगे हम बात करेंगे, अभी तो हम लोग मोटा मोटा डिस्कस कर लेते हैं पेपर का पैटर्न कैसे क्या होता है, ठीक है। तो पेपर वन आपका होगा दो सौ नंबर का, पेपर आपका थ्री थ्री हंड्रेड का होगा। ये भी आपका दो घंटे का होगा, जिसमें आपका जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग देखने को मिलेगा, अवेयरनेस देखने को मिलेगा, यहाँ पे फिर टेक्निकल देखने को मिलने वाला है। फिर आगे बढ़ते हैं, आगे से फिर तो ये समझ में आ गया होगा। हाँ, और इस पेपर में आपकी निगेटिव मार्किंग भी होती है। There will be negative marking of point two five, मतलब वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग होती है, ठीक है। और ये पेपर आपका जो होता है paper one will consider objective type होता है, multiple choice question only, the question will be both in English और हिंदी। जो आपका पेपर वन होगा वो इंग्लिश और हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपका कंप्यूटर पे आप चेंज कर सकते हैं। निगेटिव मार्किंग भी होगी, इसको भी आपको ध्यान रखना है। वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग होती है। Candidate are allowed to bring their own slide rule, calculator, logarithm table and steam table for paper second only. They are not allowed use such aid for paper one. मतलब कहने का मतलब है कि पेपर टू में, पेपर जो आपका मेंस होता है उसमें कैलकुलेटर आपका अलाउड होता है, लॉगरिथम टेबल अलाउड होती है, स्टीम टेबल आपकी अलाउड होती है, लेकिन पेपर सेकंड में ही अलाउ होती है, पेपर वन में आपके सबके अलाउ नहीं होती है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर है कि टेंटेटिव आंसर की या पेपर वन, जो आपकी पेपर वन की आंसर की होगी आपकी वेबसाइट पर आ जाएगी। Candidate may go through the answer key and submit online representation if any within the time limit given by the commission on payment of per question which is not refundable. Any representative regarding the answer key received through the online mode lately within the time limit fixed by the commission. कहने का मतलब ये कह रहा है कि जैसे होता है कि यहाँ पेपर वन हो जाता है आपका, पेपर वन के बाद फिर आपकी आंसर की आती है। अगर आपको किसी, किसी क्वेश्चन में आपको डाउट होता है तो आप वो डाउट पे क्लेम कर सकते हैं, भैया मेरा क्वेश्चन आंसर ये है। आप उसमें जो है अपना अलग से क्वेश्चन लगा करके कि अपना एक वो दे करके रेफरेंस कि हमने यहाँ पे ये क्वेश्चन दिया हुआ है, इसका आंसर ये होता है, तो अगर आप उस पर रेफर करेंगे तो आपको सौ क्वेश्चन पर क्वेश्चन पे सौ रुपये देना पड़ेगा और फिर आपको पैसा भैया वापस नहीं होता है, वही दिया हुआ है। तो ये सारी थ्योरी वही लिखा है, जितनी जो पूरी गाथा लिखी हुई है कहानी, तो यही लिखा हुआ है कि आंसर की जब आपकी आती है, आने के बाद फिर आपको क्वेश्चन पर अगर डाउट होता है तो आप लोग उसको डाउट को कर सकते हैं, ठीक है। और पेपर वन के जो पेपर वन फिर आगे लिखा हुआ है, आप जो मार्क स्कोर करेंगे candidate in paper one will be normalise by using the formula publish by the commission through notice and such normalise score will be use to determine final and cut off mark. Paper one में जो आपका मार्क आएगा, पेपर वन में जो आपका मार्क आएगा उसी बेस पे आपको जो है क्वालिफाइड किया जाएगा पेपर सेकंड के लिए। तो आप इतना सब जानते ही होंगे। तो आपका फिर उसके बाद पेपर सेकंड होगा, फिर पेपर सेकंड आपका एडमिट कार्ड आएगा, फिर आपकी सारी चीज़ें चलेंगी। फिर आपका सिलेबस, अब भैया हमने बात कर लिया यहाँ पे ऊपर हमने बात किया कि इसका पेपर पैटर्न कैसे होता है, फिर पेपर पैटर्न में पेपर वन कब होगा, नेगेटिव मार्किंग होती कि नहीं होती है, पेपर सेकंड का कब होता है, paper one paper paper one जो होगा पेपर वन के बाद सेकंड आपका होता है। फिर आपने अब हम बात करेंगे कि इसका सिलेबस वगैरह क्या है। तो भैया सिलेबस वगैरह में यही है कि जनरल इंटेलिजेंस आपकी रीजनिंग है, तो आपको रीजनिंग में पूरा ऐसा वर्बल रीजनिंग भी आती है और नॉन वर्बल भी आपकी आती है। प्रॉब्लम सॉल्विंग हो गया, जजमेंट डिसीजन मेकिंग हो गया, verbal and verbal figure class में अर्थमेटिकल हो गया, कैंडिडेट अर्थमेटिकल रिलेशनशिप, ये सारी चीज़ें आपको मतलब ये पूरा लिखा हुआ है भैया, इसको आप देख लीजिएगा। और ये रीजनिंग आपको पूरी पढ़नी पड़ेगी, ये सब चीज़ें हैं। फिर आपको जनरल अवेयरनेस में हो गया, करंट अफेयर है, जी के जी एस, ये सारी चीज़ें आपको इसमें history, culture, geography, economics, general polity, scientific research, तो ये आपका पचास नंबर का यहाँ से आएगा और पचासी नंबर का आपका रीजनिंग से आएगा। तो सौ नंबर का आपका नॉन टेक आता है और सौ नंबर का आपका टेक्निकल।
अब हम बात करेंगे part A civil engineering. Civil engineering में इस बार कौन कौन सब्जेक्ट आपके हैं। बिल्डिंग मटेरियल पहले भी था, एस्टिमेटिंग, कास्टिंग एंड वैल्यूएशन ये भी था, सर्वेइंग भी थी, सॉइल मैकेनिक्स भी था, हाइड्रोलिक्स था, इरिगेशन था, इंजीनियरिंग ये था, ट्रांसपोर्टेशन था, इंजीनियरिंग इन्वायरमेंट ये सब था। स्ट्रक्चर में थ्योरी ऑफ स्ट्रक्चर भी था, कंक्रीट टेक्नोलॉजी भी था, आरसीसी था और आपका स्टील डिजाइन भी था। तो ये आपका सारी चीज़ें था, पिछली बार भी कुछ भी नया इसमें नहीं ऐड हुआ है, सारी चीज़ें थी। फिर उसके बाद इसमें सबका सिलेबस का अलग अलग पूरा देख रखा है, बिल्डिंग मटेरियल में कौन कौन से टॉपिक से आएंगे, एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग से क्या क्या रहने वाला है, फिर सर्वेइंग का आपका क्या रहने वाला है, सॉइल मैकेनिक्स आपका क्या रहने वाला है। तो ये सब आपको देख लेना है और इस हिसाब से अपनी तैयारी को करना है। तो कहने मतलब आपको ट्रांसपोर्टेशन, अगर कहने का मतलब ये ट्रांसपोर्टेशन आ गया तो आपको पूरा पूरा टीएसपी तो पूरा पूरा पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आप लोग देखिएगा कि हाँ इसमें क्या क्या हमने पढ़ा है, क्या क्या नहीं पढ़ा है, उसके बाद ये देखिएगा, ठीक है। इसको आप लोग पीडीएफ ये जो सिलेबस वाला है इसको निकाल के रख लीजिएगा और अपने जो अभी तक पढ़ रखा है उसमें देखिएगा हाँ कि हम जैसे मान लो इसमें है इन्वायरमेंट इंजीनियरिंग, तो इसमें एक है कि सीवर एपरेटेनेंस, तो ये अगर सीवर का अपार्टनेंस आपने आपने पढ़ रखा है तो कोई बात नहीं, नहीं पढ़ रखा है इसको पढ़िए। तो इसमें सिलेबस के अकॉर्डिंग सिलेबस में जितना लिखा है वो तो आपको पढ़ना ही पढ़ना है बस, बाकी सिलेबस के बाहर ही का भी आपको पढ़ना पड़ेगा। तो ये हो गया ऊपर सिविल का। फिर आपका अगर इलेक्ट्रिकल के आप हैं तो आप इलेक्ट्रिकल आप देख सकते हैं, तो आपका इलेक्ट्रिकल इस, कुछ इस तरीके से यहाँ पे होगा। तो ये इस तरीके से भैया आपको फॉर्म वगैरह ये हो जाता है, इसमें आपके सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। तो ये हमारे यहाँ पे mode of selection, minimum qualifying mark दे रखा है यहाँ पे। फिर आपका चलो अब हम बात कर लेते हैं पेपर को कैसे, फॉर्म कैसे फिलअप करना है, ठीक है। यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दे रखा है, type of malpractice, debarment period, action against candidate found guilty of misconduct, अगर किसी प्रकार की मिस गलती पाई जाती है तो ये होता है। चलिए ये से ही हमको नहीं इस पर काम करना है अभी। चलो हम आगे यहाँ पे ये important instruction to the candidate, यहाँ पे कैंडिडेट को इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन फॉर्म भरने, फॉर्म जब आप बिफोर अप्लाइंग जब आप फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरने से क्या क्या आपको सावधानियाँ रखनी है तो यहाँ पे दे रखा है। जो उसने ऊपर बताया ना वो सारी चीज़ें यहाँ पे लिख रखा है कि हाँ क्लोजिंग डेट से आपको पहले फॉर्म भर लेना है और आपकी फ़ोटो वगैरह कैसे आपको होनी चाहिए, आपके पास एक वैलिड ईमेल आईडी होनी चाहिए, फ़ोटोग्राफ होना चाहिए, सिग्नेचर अच्छे आपको अच्छे से होना चाहिए, ठीक है। आपके जब फॉर्म भरे तो उस अपना नाम, माता का नाम, पिता का नाम, मदर का नाम, ये सब, ये सब जो होगा आपका मैट्रिकुलेशन हाई स्कूल के सर्टिफिकेट से आप जो है भरेंगे, ठीक है। अदरवाइज़ क्या होगा कि आपका जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो वहाँ पे कैंसिल का दिक्कत रहता है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो फिर उसके बाद कोई एक पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ तो होना चाहिए। अब यहाँ पे देखो, if photo identity card does not have the date of birth then the candidate must carry an additional original certificate in proof their date of birth. ये कब का है? जब आप एडमिट कार्ड आता है तब ऐसा कोई दिक्कत होती है तब का है, इससे नहीं मतलब है हमको। तो ये सारी चीज़ें इसमें यहाँ पे दे रखा है। हमने पहले बात कर लिया था फोटोग्राफ कैसे होना चाहिए, यहाँ पे फिर फोटोग्राफ के बारे में दे रखा है। फोटोग्राफ में देखो क्या दे रखा है इसने, फोटोग्राफ में दे रखा है कि the in the online application form candidate are required to upload the scan colour passport size photograph, जिसकी फॉर्मेट ये होना चाहिए। The photograph should not be more than three month old from the date of publication of the notice of examination. Image के बारे में दे रखा है, विथआउट कैप एंड स्पेक्टलेस होना चाहिए।
मतलब आपका एक नॉर्मल फ़ोटो होना चाहिए, उस जो कि तीन महीने के पहले के हो तो मतलब तीन महीने के अंदर का ही हो, तीन महीने से ज़्यादा पुराना ना आपका हो। फिर यहाँ पे special attention to is invited to the declaration at the end of the application form. ये मतलब कि ये ये पूरी कथा ये लिखी हुई है, ये लिखा हुआ है, कहने का मतलब अगर जब पूरा फार्म भर देते हैं, फार्म भरने के बाद जब उसको सबमिट करने जाते हैं, सबमिट करने से पहले एग्री पे साइन करने से पहले आप लोग एक बार पूरा अपना गो थ्रू हो लीजिए कि हमारा कहीं एप्लीकेशन फार्म में कहीं गलती तो नहीं है, माता का नाम तो कहीं नहीं गलती है, पिता का नाम तो कहीं नहीं गलती है, तो ये भी आपको सारे को ध्यान रखना है भैया। तो फिर ये हमारी सारी बातें हो जाती हैं, बाकी यही सब इम्पोर्टेंट रहने वाला है, बाकी ये सब तो वो सब है कैसे आपका होना चाहिए। और बाकी एक बार और बात कर लेते हैं कि वह जब फॉर्म भरेंगे तो उसमें कैसा व्यू आएगा। हाँ, ये अगर आप सबसे पहले screenshot of one time registration form, जब आप रजिस्ट्रेशन फार्म अपना भरने जाएंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे देखना है candidate must be cautious while filling up registration date. अगर आप पहली बार भरेंगे तो अगर आप पहली आप बार भर रहे होंगे तो आपको रजिस्ट्रेशन में पहली बार रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जिसका हो सक हो गया रजिस्ट्रेशन, जो मतलब एक दो बार दे चुके हैं तो वो लोग करेंगे अपना, तो भी उनका मतलब और आसानी से हो जाएगा क्योंकि सारी डिटेल्स उनको पहले से मिल जाएगी। तो ये ये वाला उनको पूरा नहीं भरना पड़ेगा। माता का नाम, फादर नेम, आधार, ये सब, माता का नाम, पिता का नाम, ये सारी चीज़ें उनके पास होगी, ऑलरेडी उनका फिल होगा। लेकिन जो आप पहली बार form fill up form fill up करोगे तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, तो आपको सारी डिटेल इसको आसानी से आप बिल्कुल सावधानी से आपको भरना है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पे हमने है पहला question, do you have Aadhaar. अगर आप आधार से भरेंगे तो यहाँ यस कर देंगे, आधार का नंबर यहाँ पे डाल देंगे। फिर दो बार आपको यहाँ पे वेरीफाई आधार नंबर भी कर देना है, ठीक है। टाइप ऑफ आईडी, अगर आप आईडी ग्रुप में आप ड्राइविंग लाइसेंस लगा रहे हैं तो यहाँ पे लिख दीजिए क्लिक करके ड्राइविंग लाइसेंस, नहीं तो आपको Aadhaar card group, Aadhaar card लगा रहे हैं तो यहाँ क्लिक करके आधार कार्ड लगा दीजिए, ठीक है। आधार कार्ड का यहाँ नंबर फिर डालने को कहेगा, ठीक है। फिर सिंपल आपको जो है इसमें अपना नेम डालना है, जैसे आपका जो नेम होगा यहाँ अपना नेम भरना है, ठीक है। Name should be same as mention in matriculation certificate, क्या लिखा हुआ है, जो आपके हाई स्कूल की कॉपी, हाई स्कूल की जो मार्कशीट होगी उस पर जो नाम होगा सेम आपको ऐसे ही नाम यहाँ भरना है, ठीक है। वेरीफाई यहाँ पे नाम कर देना है। Have you ever change name, क्या आपने का नाम कभी चेंज हुआ है, तो अगर चेंज हुआ तो एस करिए, अगर नहीं चेंज हुआ तो नो कर दीजिए, इसको आपको ध्यान से भरना है, ठीक है। और फिर अगर आपका नाम चेंज हुआ तो यहाँ पर न्यू नेम क्या है उसको यहाँ पर लिखिए, ठीक है। फिर आपका फादर नेम यहाँ भरना है। फादर नेम भी आपका देखो लिखा हुआ साफ साफ कि फादर नेम आपका जो होगा वो भी आपका मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग ही होना चाहिए, ठीक है। मतलब हाई स्कूल का मार्कशीट बगल रख लेना, उससे अपने फॉर्म को भरना। सिंपल वेरीफाई फादर नेम करना है। फिर आपका मदर नेम यहाँ पे कर देना है। फिर दो बार यहाँ मदर नेम, क्योंकि इसीलिए कराया जाए दो बार, मतलब यहाँ आपने तो गलत भर दिया, फिर यहाँ आपको सही भरना चाहिए, मतलब दोनों जगह आपको फॉर्म भरना है, दोनों जगह भरना है। Date of birth, date of birth यहाँ पे। फिर उसके बाद matriculation examination detail, education board डालो, वेरीफाई एजुकेशन बोर्ड डालो, फिर रोल नंबर डालो उसका।
फिर उसके बाद आपको क्या करना है, verify roll number, year of passing डालना पड़ेगा। यहाँ पे वैलिड वेरीफाई वेरीफाई क्या लिखा है, वेरीफाई ईयर ऑफ पासिंग करना पड़ेगा। फिर अपना gender, verify gender, level of education qualification, mobile number, verify mobile number, <clears throat> ये सब करके बाद अपना फिर <clears throat> ईमेल आईडी, फिर आपका वेरीफाई ईमेल आईडी, फिर आपका स्टेट जो होगा वो डालो। फिर उसके बाद सेव कर दो वहाँ पे। जैसे आप सेव करोगे तो आपके पास एक रजिस्ट्रेशन नंबर आपका हो जाएगा, आपके मेल पे एक मैसेज जाएगा। फिर अपने आगे को क्या कहो, अपने आगे फॉर्म स्टेप एक आगे ओपन हो जाएगा, आपको ये आगे फिलअप करना पड़ेगा। एडिशनल एंड कॉन्टैक्ट डिटेल, जैसे कि जनरल कैटेगरी भरना पड़ेगा, नेशनलिटी, आइडेंटिफिकेशन मार्क, जैसे कि अगर आपके चीक पे या आपके फोरहेड पे कहीं पे अगर आप जो आइडेंटिफिकेशन मार्क होगा, मतलब कहीं पे कुछ निशान होगा, दो निशान, जैसे मान लो चीक पे गाल पे है तो मोल, या मोल मतलब <clears throat> मोल मतलब कि तिल होता है, तिल आपका जो है राइट चीक पे आपका तिल है, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे एक कोई आइडेंटिफिकेशन देना पड़ेगा। फिर are you person with benchmark disability, अगर आपके पास बेंचमार्क डिसेबिलिटी एस नहीं तो नो। फिर यहाँ पे अगर बेंच एस करोगे तो फिर यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि किस प्रकार की डिसेबिलिटी आपके पास है। फिर उसका सर्टिफिकेट नंबर भी मांगेगा, परमानेंट एड्रेस मांगना मांगेगा, स्टेट मांगेगा। ये सब भरने के बाद स्टेट यूटी भरो, डिस्ट्रिक्ट भरो, अपना पिन कोड भरो, ये सब अपना एड्रेस पूरा भरने के बाद फिर आपको सेव कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। सेव करके नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करोगे फिर आपको जो है <clears throat> final declaration, I hereby declare, एक बार आपको ऊपर देख लेना है, प्रीव्यू करके एक बार देख लेना है कि हाँ कहीं कुछ गलती तो नहीं है। अगर गलती नहीं है तो आपको सेव कर करके क्या कर देना है, फाइनल सबमिट कर देना है। फाइनल सबमिट करेंगे आप तो फिर आपको आएगा अब part second online application form. अब ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको फार्म भरना पड़ेगा। इसमें देखो यहाँ पर भी लिखा हुआ है, जब भी आप फार्म भरे देखो the photograph should be without cap and spectacles, application with blurred photograph will be rejected if the proper photograph is not uploaded by a candidate, his candidature <clears throat> will be cancelled. Specimen of photograph which are acceptable and not acceptable is given in annexure. मतलब आपकी फ़ोटो के बारे में कहा गया है, फ़ोटो आपकी अच्छी होनी चाहिए, अच्छे से फ़ोटो बढ़िया खिंचवा के बढ़िया फ़ोटो बढ़िया लगा देना। यहाँ पे सिग्नेचर के बारे में कहा गया है, ठीक है, <clears throat> सिग्नेचर आपको करना है। फिर आपको लॉगिन कर लेना है अपने online system through your registration number and password, मतलब आपके पास जो मेल आया होगा उसमें रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपका दोनों होगा, उससे आप लोग जब ऑनलाइन करके लॉगिन करोगे तो फिर अपना आगे फॉर्म फिलअप हो जाएगा, आगे बढ़ता जाएगा, ठीक है। फिर आपको उसमें <clears throat> कुछ इस तरीके से यहाँ पे देखो ये इस तरीके से आएगा, please be very very careful while filling the application. यहाँ पे जब एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ फिलअप करोगे, यहाँ से देखो यहाँ फिर आपको कैंडिडेट नाम भरना पड़ेगा, फिर न्यू नेम भरना पड़ेगा, फादर नेम आपको भरना पड़ेगा, मदर नेम फिर से भरना पड़ेगा। ये सब शायद ये सब फॉर्म आपको, ये सब आपको भरा हुआ मिलेगा, क्योंकि आप लोग रजिस्ट्रेशन कर रहे होगे ना, ये सब भरा मिलेगा, इतना सब भरा मिलेगा। फिर आपको यहाँ से भरना पड़ेगा प्रेफरेंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर से, प्रेफरेंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर से मिलना पड़ेगा, यहाँ पे आपको एग्जामिनेशन सेंटर आपको प्रेफर करना पड़ेगा, ठीक है, इस तरीके से। फिर आगे आपको है कि whether you are ex serviceman, भैया नो, हम भैया अगर सर्विसमैन होते काहे फार्म में भरते। फिर आपका इस प्रकार से जो जो आपको समझ में आए तो यस नो करते चले जाओ। अगर आप किसी में एलिजिबल हो तो एस करो, नहीं तो नो करो। बाकी फिर आ जाओ अपने <clears throat> पोस्ट अप्लाइंग। अगर आप post applying for junior engineer civil कर देना, यहाँ भी आपको सिविल कर देना। अगर पास फिर डिग्री क्वालिफाइंग डिग्री आपके पास कौन सी है, डिप्लोमा, तो अगर डिप्लोमा है डिप्लोमा, नहीं तो डिग्री कर देना। फिर यहाँ पे सब्जेक्ट आपको भर देना है। फिर आपको क्या है स्टेटस अपीयरिंग, अगर अपीयरिंग है तो अपीयरिंग, नहीं तो अपना भैया पास बिल्कुल पासिंग ईयर दिखा देना, बोर्ड का नाम लिख देना, नेम ऑफ बोर्ड यूनिवर्सिटी लिख देना, रोल नंबर डाल देना, परसेंटेज यहाँ पर सी जी पी ए में डाल देना। फिर आगे जब चलोगे तो पर्सनल इन्फॉर्मेशन दोनों अगर सेम है तो एस, नहीं तो जो है सैंपल मतलब जो है सेम नहीं है तो सेम अगर दोनों परमानेंट एड्रेस और जो पोस्टल एड्रेस अगर दोनों सेम है तो एस कर देना, बाकी फिर आगे बढ़ देना। फिर इस तरीके से आपका ये फॉर्म पूरा हो जाएगा। फिर आता है आपका फ़ोटो अपलोड करना। फिर आपको यहाँ से चूज फाइल करके आपको फ़ोटो यहाँ अपलोड कर देनी है सुंदर से बढ़िया से, और यहाँ पे अपनी सिग्नेचर अपलोड कर देनी है सुंदर से। और ये सब करने के बाद आपको हाँ देखो ये देखो हम, हम कह रहे थे ना कि whether the photograph has been taken or after बारह मई दो हज़ार बाईस, मतलब मई जून जुलाई अगस्त, अगस्त में आपका आया ना तीन महीना पहले बारह मई, बारह मई के बाद की फ़ोटोग्राफ की होनी चाहिए, ये आपका हाथ कह रहा है। बस यहाँ पे सिग्नेचर आपकी हो जाएगी, बस हो जाएगा। यहाँ अपना कैप्चा कोड डालो, सेट करो, क्लोज कर दो, आगे बढ़ जाओ, आगे बढ़ जाओगे सर अब पेमेंट का ऑप्शन आएगा, बस पेमेंट वाला ऑप्शन सर देखिए इसमें दिया हुआ नहीं दिया, पेमेंट कर दोगे पेमेंट हो जाएगा आपका। पेमेंट, पेमेंट का नहीं दिया, देखो हाँ ये फोटोग्राफ के बारे में देखो दिया हुआ है, फोटोग्राफ में दिया है ना, तो इस तरीके से आपकी फ़ोटोग्राफ मतलब जो फोटोग्राफ होगी आपकी एक्सेप्टेबल फोटोग्राफ, इस तरह की आपकी फोटोग्राफ क्या होगी, एक्सेप्टेबल होगी, इस तरीके से एक्सेप्टेबल होगी। Sample of photograph which are not acceptable, अगर इस तरीके से होगी ये गलत, ये आपकी गलत है, ये क्या है आपकी भैया गलत है, विथ कैप है, ये गलत है, ये गलत है, ठीक है। ये देख लो भैया, ये आपकी फोटोग्राफ ब्लर आपकी है, ये आपकी कैसी है, ये आपकी ब्लर है, ये भी नहीं सही है, ये भी नहीं सही है, ये इन्वर्टेड, ये गलत है, ये सब गलत है। With spectacles, with goggles, with spectacles, with goggles, मतलब ये आपकी जो चश्मा होता है ना, और ये लेंस वाला जो शीशा जो होता है, ये आपका चश्मा वगैरह नहीं लगा के होना चाहिए, बहुत स्मॉल है, इस तरीके फेसिंग साइड में गलत है, ये सब तरीके आपको फोटो नहीं, फोटो बिल्कुल आपको इस तरीके से अपलोड करनी है, ठीक है। तो आपने फ़ोटो भी देख लिया कैसे अपलोड करनी है। फिर है तो ये हो गया आपका सब कुछ। और यहाँ पे कुछ मतलब ये हम बाद में से डिस्कस करेंगे कि बी आर ओ वगैरह में कुछ फिजिकल स्टैंडर्ड मांगते हैं, तो उसके बारे में बाद में डिस्कस करेंगे कैसे क्या उसमें होता है, फिजिकल एफिशिएंसी जो आप लोग होती है उसमें कुछ करते हैं। बाकी ये ओवरऑल आपको सारी हमने डिटेल बता दी है कि किस तरीके से आपको अपना वीडियो ज़्यादा लंबी हो चुकी है क्योंकि हमने सारे डिस्कस किया इसमें अच्छे से। तो इसमें आपको नोटिफिकेशन से लेकर के हमने बता दिया कैसे आपका फॉर्म कैसे क्या है, कैसे आपका सिलेबस है, कैसे आपकी सारी इसमें जानकारी, कैसे आपको फॉर्म भरना है, फ़ोटो आपकी कैसे होनी चाहिए, आपकी सिग्नेचर कैसे होनी चाहिए। तो आपको इस तरीके से आपको फॉर्म को भरना है। हमने पूरे नोटिफिकेशन को रूबरू हो लिया है। अगर आपको भी कोई दिक्कत लगती है तो अगर आप लोग देख लीजिएगा इसको। बाकी अपना फॉर्म आप कल परसों में अपना फॉर्म भी ले सकते हैं। Thank you so much for this watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक थैंक यू, जय हिंद, जय भारत, बाय बाय। अगर आप चैनल पर नए भैया चैनल को सब्सक्राइब भैया लाल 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 जो बटन है भैया इसको सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, तभी आगे बढ़िए ताकि ऐसी वीडियो आपको फिर मिल सके। थैंक यू, जय हिंद, जय हिंद, जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।